Kia Sonet जो कि एक बहुत ही ज़्यादा धांसू सब कॉम्पैक्ट एसयूवी है और इसके लिए आप लोग और इंक्लूडिंग मी बहुत ज़्यादा एंटिसिपेटेड थे। जितना हम लोगों ने सोचा था उतना ही ज़्यादा बेहतरीन ये प्रोडक्ट किया ने launch किया है। अब देखिए यहाँ पे आपको सबसे पहले तो बता दूं कि इससे रिगार्डिंग दो तीन अपडेट्स हैं वो मैं आपको देना चाहता हूं। तो सबसे पहले तो देखिए इसका प्री बुकिंग का अपडेट आपको दे दूं, हालांकि मैं वो कल आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि 6500 से ज़्यादा इसकी पहले दिन पे ही प्री बुकिंग हो गई थी, तो इतना ज़्यादा इसका एंटिसिपेशन है। ये तो हुआ पहला अपडेट। अब देखिए दूसरा अपडेट यहाँ पे आपको बताना चाहूंगा कि Kia Sonet जो है उसके बारे में कई लोग ऐसा कह रहे थे कि किया काम कर रहा है Sonet के एक ईवी वर्जन पे। तो यहाँ पे आपको एकदम क्लियर बताना चाहूंगा कि किया की तरफ से ये जो हमारे पास एक बयान आ चुका है कि वो अभी किसी भी ईवी यानी कि Sonet ईवी पे काम नहीं कर रहे हैं। उसका मेन फोकस अभी इंडियन मार्केट में है सब कॉम्पैक्ट एसयूवी सेगमेंट और एसयूवी सेगमेंट। इसके अलावा जो हैचबैक सेगमेंट है, सेडान सेगमेंट है, उस पर भी वो उतना नहीं फोकस करेंगे, सिर्फ और सिर्फ फिलहाल वो फोकस करेंगे सब कॉम्पैक्ट एसयूवीज और फुली फ्लेज्ड एसयूवीज पे। तो हो सकता है कि रिसेंट टाइम में हमें सोरेंटो जो है वो इंडिया में देखने को मिल जाए। इसके अलावा फाइनली तीसरा अपडेट मैं आपको देने वाला हूं जो कि काफी ज्यादा धांसू है इसके प्राइस से रिलेटेड। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको बताना चाहूंगा कि कमेंट बॉक्स में एक हमारे जो व्यूअर हैं उन्होंने कमेंट करके कुछ ऐसा सजेशन दिया था, ऐसी थ्योरी बताई थी जो कि मुझे काफी ज्यादा अच्छी और रियलिस्टिक लग रही है। अब देखिए किया जैसा कि उन्होंने ऐसा कहा था, होपफुली मैं अपनी स्क्रीन पर जो है एक डाल दूंगा उनका जो पोस्ट, उनका जो कमेंट था वो डाल दूंगा। तो अब देखिए उनका ऐसा कहना था कि जो Kia Seltos launch हुई थी वो ऑलमोस्ट स्टार्टिंग प्राइस जो Hyundai की क्रेटा का था नई जनरेशन वाली उससे थोड़ा सा कम था, ऑलमोस्ट मेरे ख्याल से बीस हजार रुपए कम है उसका प्राइस। अगर Seltos की बात करी जाए तो उसका स्टार्टिंग प्राइस है 9.89 लाख रुपीस और अगर बात करी जाए Hyundai की क्रेटा की तो उसका स्टार्टिंग प्राइस है 9.99 लाख रुपीस यानी कि 10 लाख रुपए। तो यहाँ पे आप कह सकते हैं कि दस हजार का जो है डिफरेंस था। तो उसी तरीके से अगर देखा जाए Sonet का प्राइस, तो अगर बात करी जाए सबसे पहले Hyundai की वेन्यू जो कि इसका सीधे तौर पर कंपटीशन होने वाला है, उसका प्राइस ऑलमोस्ट स्टार्ट होता है लगभग आप मान के चलिए छह लाख सत्तर हजार के आसपास या फिर कुछ इसी के आसपास है। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो Kia Sonet का जो प्राइस है वो ऑलमोस्ट स्टार्ट हो सकता है साढ़े छह लाख रुपए पे या छह लाख साठ हजार या फिर छह लाख सत्तर हजार मैक्सिमम, क्योंकि देखिए किया ने पहले भी यही स्ट्रेटेजी फॉलो की थी क्रेटा के टाइम पे और काफी सक्सेसफुल रही, और अब अगर हो सकता है कि Sonet के टाइम पे भी यही स्ट्रेटजी फॉलो करती है तो सबसे पहली बात तो हम लोगों के लिए काफी अच्छा होगा कि कम प्राइस पे हमें Sonet मिल जाएगी। इसके अलावा काफी ज्यादा फायदा जो है वो Sonet को और किया को भी होगा। तो मेरे ख्याल से ये एकदम बढ़िया और प्रैक्टिकल थ्योरी दी है हमारे जो व्यूअर हैं उन्होंने।
तो दोस्तों ये थे कुछ तीन अपडेट्स जो कि मैं Kia Sonet से रिलेटेड आपके पास देना चाहता था। इसकी जो प्राइसिंग स्ट्रेटेजी बताई है मुझे जो व्यूअर है हमारे, वो काफी अच्छी उन्होंने बताई है। आप क्या सोचते हैं इसके रिगार्डिंग, प्लीज मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। इसके अलावा अगर आपके पास कोई भी क्वेश्चन या फिर सजेशन है तो वो भी मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तो चलिए अगर दोस्तों आपको ये video पसंद आया हो तो प्लीज एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए finally at last, thank you for watching, drive safe and until next video, good bye.